Hello friends, welcome back to youtube channel. Today I will share you syllabus of half yearly examination nursery. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ nursery class के जो बच्चे होते हैं उसके जो अभी Half Yearly Exam आने वाले हैं, तो उन एग्जाम्स में हमें कितना जो पोर्शन है, कितना जो सिलेबस है वो हमें बच्चे को कंप्लीट कराना है। Then after हम बच्चे के लिए कुछ वर्कशीट्स बना सके, कुछ क्वेश्चन पेपर बना सके या फिर टेस्ट पेपर बना के भी हम बच्चे को एग्जाम्स की प्रिपरेशन करा सकते हैं। मैंने ऑलरेडी Half Yearly Exams का जो वर्कशीट्स है वो मैंने nursery class के बच्चों के लिए इंग्लिश और मैथ्स की शेयर की है। वीडियोस नहीं देखे हैं तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप वहां जाके इजीली वो वीडियोस देख सकते हैं। तो फिर चलिए स्टार्ट करते हैं। Syllabus of half yearly examination class nursery. Nursery class के बच्चों को हम फर्स्ट देखेंगे इंग्लिश में जो कितना पोर्शन है, कितना जो सिलेबस है वो बच्चे को यहाँ पे Half Yearly Exams में आता है। फर्स्ट बात करते हैं ऑरल की। ऑरल में जो होता है वो A to Z with objects. बच्चे को ए टू जेड तक की जो भी अल्फाबेट्स है वो पूछे जाते हैं विथ ऑब्जेक्ट के साथ कि ए फॉर एप्पल होता है, बी फॉर बॉल होता है, वो पिक्चर्स के साथ बच्चे को ऑरल में पूछे जाते हैं। अब नेक्स्ट जो आता है राइम्स। राइम्स कितनी होती है जो बच्चे को पूछी जाती है। फर्स्ट देखते हैं teddy bear, teddy bear, ABCD rhymes, mummy and papa I love you, A for apple, rain rain go away, Johnny Johnny yes papa. इस तरह की बच्चे को जो राइम्स होती है वो यहाँ पे पूछी जाती है। ये हो गया बच्चे का ऑरल का पोर्शन। अब हम नेक्स्ट देखेंगे रिटन का। रिटन में कितने जो क्वेश्चन है वो बच्चे को आते हैं। फर्स्ट देखते हैं अल्फाबेट्स ए टू एच। तो यहाँ पे हाफ ही अल्फाबेट्स सिखाए जाते हैं, ए टू जेड तक के अल्फाबेट्स नहीं आते हैं। जितने भी बच्चे को हाफ अल्फाबेट्स सिखाए जाते हैं उसके अकॉर्डिंग ही बच्चे को Half Yearly Exams में क्वेश्चंस अटेंड करने होते हैं। उसके रिलेटेड ही क्वेश्चन आते हैं। सर्कल द सेम लेटर, बच्चे को सेम लेटर पे सर्कल करना है। मैच इट करना है, बच्चे को सेम लेटर्स मैच करने हैं। Match letter with their object, बच्चे को ऑब्जेक्ट के साथ भी क्या करना पड़ता है, लेटर को मैच करना होता है। उसके बाद हम नेक्स्ट देखेंगे, उसके बाद सर्कल ऑड वन आउट, बच्चे को ऑड वन आउट पर क्या करना है, सर्कल भी करना होता है। कलर सेम ऑब्जेक्ट, बच्चे को सेम ऑब्जेक्ट पे क्या करना है, कलर करना पड़ता है। इस टाइप्स के क्वेश्चंस बच्चे को रिटर्न में अटेंड करने हैं। उसके बाद यहाँ पे इंग्लिश में जो कन्वर्सेशन आता है वो ऑरली होता है। बच्चे को what is your name, you, what is your father name, what is your mother name, in which class do you study, what is your school name, what is your class teacher name. इस तरह का कुछ जो कन्वर्सेशन होता है वो भी बच्चे को यहाँ पे ऑरल में ही पूछा जाता है। उसके बाद हम नेक्स्ट बात करते हैं मैथ्स की। मैथ्स में कितना सिलेबस जो आता है, फर्स्ट ओरल आता है वन टू ट्वेंटी तक।
वन टू ट्वेंटी तक के जो नंबर्स होते हैं वो ऑरल में पूछे जाते हैं। रिटर्न में जो कितने नंबर्स आते हैं वन टू टेन तक के ही नंबर बच्चे को यहाँ पे रिटर्न में आते हैं। जितने भी बच्चे को सिखाए जाते हैं नंबर्स उसके अकॉर्डिंग ही बच्चे को यहाँ पे क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। उसमें कुछ शेप्स भी सिखाया जाता है, circle, triangle, oval, square, diamond, semi circle, इस तरह के शेप्स के भी कुछ क्वेश्चंस यहाँ पे बच्चे को अटेंड करने पड़ते हैं। देखते हैं नेक्स्ट बेसिक कंसेप्ट। बच्चे को यहाँ पे बेसिक कंसेप्ट भी पूछे जाते हैं, बिग और स्मॉल का concept, tall short, long short, one many. यहाँ पे बच्चे को क्वेश्चन कर सकते हैं circle big object, circle tall object, circle long object, tick many object. इस तरह से बेसिक जो शेप सिखाए जाते हैं उसके अकॉर्डिंग ही बच्चे को यहाँ पे क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। यहाँ पे जो क्वेश्चंस आते हैं रिटर्न में मैचिंग सेम नंबर्स, बच्चे को मैच करने हैं सेम नंबर्स के साथ। Matching same colours, object and shapes, बच्चे को कलर्स और ऑब्जेक्ट और शेप्स भी मैच करने पड़ते हैं। Then count and match, count and write correct number, बच्चे को काउंट करके राइट जो करेक्ट नंबर है वो भी यहाँ पे करना पड़ता है। सर्कल करेक्ट नंबर, बच्चे को करेक्ट नंबर पे क्या करना है, सर्कल करना है। सपोज कोई भी ऑब्जेक्ट है उसको काउंट करना है, उसका करेक्ट जो आंसर है वहां पे सर्कल करना है। सर्कल द सेम नंबर, बच्चे को सेम नंबर्स में भी क्या करना है, सर्कल करना है। इस तरह से यहाँ पे मैथ्स का जो सिलेबस है वो बच्चे को हाफ ईयरली एग्जाम्स में अटेंड करना है। अब हम नेक्स्ट बात करते हैं हिंदी की। बात करें तो अ से ओ तक लिखिए। बच्चे को यहाँ पे हिंदी में अ से ओ तक लिखने को बोल सकते हैं। और जो मौखिक आता है उसका जो ऑरल होता है वो अ से अ तक आता है। देन आफ्टर उसको जो रिटर्न में क्वेश्चंस अटेंड करने हैं वो क्वेश्चन इस टाइप्स के आते हैं। समान अक्षर को समान अक्षर में मिलाओ, समान अक्षर के साथ मिलान करना है। चित्र देखकर सही अक्षर से मिलान करें, चित्र को देखना है, देन आफ्टर मिलान करना है। उसके बाद अक्षर देखकर सही अक्षर पर गोला करें, बच्चे को अक्षर देखकर सही जो अक्षर है वहां पे गोला करना है। उसके बाद चित्र देखकर सही अक्षर लिखो, बच्चे को चित्र देखकर सही अक्षर लिखना है। भिन्न अक्षर पर गोला लगाओ। इस टाइप्स के क्वेश्चंस बच्चे को यहाँ पे अटेंड करने हैं। उसके बाद ओरल में कुछ कविताएं आती हैं लाइक जिराफ, आलू का चालू, चुन्नू मुन्नू थे दो भाई, नानी, इस टाइप की जो छोटी छोटी राइम्स होती है, छोटी छोटी जो कविताएं होती है वो भी यहाँ पे बच्चे को अटेंड करनी है। जो पोर्शन है वो बच्चों को हाफ ईयरली एग्जाम्स में पूछा जाता है, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे बच्चे का जो पेपर होता है वो सेट करते हैं। अगर आपको इन सारे वर्कशीट्स की पीडीएफ फाइल चाहिए तो कमेंट करके जरूर बताना, मैं आपको शेयर कर दूंगी। I hope कि आपको मेरा आज का वीडियो यूजफुल लगा हो। यूजफुल लगा हो तो उसको लाइक कर देना, चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब कर देना। Thank you for watching.